हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आईएएस अधिकारी कैसे बने। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए knowledge for you को और बेल आइकन प्रेस कीजिए सबसे पहले अपडेट पाने के लिए। How to become an I A S officer, I A S अधिकारी कैसे बने। आईएएस आईएएस अधिकारी बनने की चाह लाखों युवाओं के मन में होती है। देश की इस सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा में हर साल लाखों अभ्यर्थी अपना भाग्य आजमाते हैं, जिसमें हर साल कुछ श्रेष्ठ छात्र ही चयनित हो पाते हैं। इस कठिन चयन प्रक्रिया के बाद चयनित उम्मीदवारों को यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग द्वारा खास ट्रेनिंग देकर अधिकारी के रूप में तैयार किया जाता है। भारतीय सिविल सेवा परीक्षा में चयनित अभ्यर्थियों को उनकी रैंक के अनुसार अलग अलग कैडर मिलते हैं। राष्ट्रीय स्तर के अलावा राज्यों के स्तर पर भी स्टेट पब्लिक सर्विस की परीक्षा आयोजित होती है। आईएएस बनने की प्रक्रिया। आईएएस अधिकारी बनने के लिए भारतीय सिविल सेवा परीक्षा में भाग लेना होता है। इस परीक्षा के लिए इक्कीस से तीस वर्ष तक के किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट छात्र आवेदन कर सकते हैं। जहां तक कि डॉक्टर और इंजीनियरिंग जैसी प्रोफेशनल डिग्री धारक भी इस परीक्षा में बैठ सकते हैं। सामान्य वर्ग के छात्र इस परीक्षा में अधिकतम छह बार हिस्सा ले सकते हैं। यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग प्रतिवर्ष इस परीक्षा का आयोजन करती है। परीक्षा एग्जामिनेशन। इस परीक्षा के मुख्य तीन चरण होते हैं। पहला प्रारंभिक परीक्षा प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, दूसरा मुख्य परीक्षा मेंस एग्जामिनेशन और तीसरा साक्षात्कार इंटरव्यू और पर्सनालिटी टेस्ट। प्रारंभिक परीक्षा प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन। प्रारंभिक परीक्षा प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में दो पेपर होते हैं। पेपर फर्स्ट दो सौ अंकों की होती है, जिसमें इतिहास, राजनीति, विज्ञान, भूगोल, विज्ञान, अर्थशास्त्र समेत दूसरे विषयों से एक सौ प्रश्न पूछे जाते हैं। पेपर सेकंड दो सौ अंकों की होती है, जिसमें रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और प्रॉब्लम सॉल्विंग के कुल अस्सी प्रश्न पूछे जाते हैं। इसको C S A T civil service aptitude test के नाम से भी जाने जाते हैं। यह केवल क्वालिफाइंग परीक्षा है। इसमें क्वालिफाइंग के लिए तैंतीस प्रतिशत अंक जरूरी है। इस परीक्षा में एक तिहाई निगेटिव मार्किंग होती है। मुख्य परीक्षा मेंस एग्जामिनेशन।
मुख्य परीक्षा में कुल नौ पेपर होते हैं। एक निबंध दो सौ पचास अंक, दो सामान्य अध्ययन दो सौ पचास अंक, तीन सामान्य अध्ययन दो सौ पचास अंक, चार सामान्य अध्ययन दो सौ पचास अंक, पाँच सामान्य अध्ययन दो सौ पचास अंक, छह वैकल्पिक विषय दो सौ पचास अंक, सात वैकल्पिक विषय दो सौ पचास अंक। ये सात पेपरों के अंक फाइनल मेरिट में जुड़ते हैं। इस तरह मुख्य परीक्षा में कुल एक हजार सात सौ पचास अंक होते हैं। इसके अलावा दो पेपर अनिवार्य भाषा की क्वालिफाइंग प्रकृति के होते हैं। आठ अंग्रेजी, नौ हिंदी या बाईस भाषाओं में से कोई एक। साक्षात्कार इंटरव्यू। मुख्य परीक्षा मेंस एग्जामिनेशन के बाद साक्षात्कार इंटरव्यू लिया जाता है। साक्षात्कार इंटरव्यू को पर्सनालिटी टेस्ट व्यक्तित्व परीक्षण भी कहा जाता है। साक्षात्कार इंटरव्यू दो सौ पचहत्तर अंकों का होता है। साक्षात्कार इंटरव्यू और मुख्य परीक्षा मेंस एग्जामिनेशन में प्राप्त अंकों को आधार बनाकर फाइनल रैंक तैयार की जाती है। इस आधार पर उम्मीदवारों का चयन होता है। संस्थान इंस्टीट्यूशन। इस परीक्षा में चयन के लिए किसी तरह का खास संस्थान तो नहीं है। अभ्यर्थी अध्ययन के लगातार प्रयास के बूते इसकी तैयारी करते हैं। वैसे कई निजी संस्थान इस परीक्षा के लिए कोचिंग उपलब्ध कराते हैं, जो अपने स्तर पर अभ्यर्थियों को इस परीक्षा के कोर्स से संबंधित संबंधित अध्ययन सामग्री और पेपर हल करने की ट्रिक बताते हैं। लेकिन किसी भी प्राइवेट संस्थान में कोचिंग लेने से पहले उनकी टीचिंग फैकल्टी के बारे में वहां के पूर्व छात्रों से जानें। एडमिशन से पूर्व आप डेमो क्लास भी ले सकते हैं। वेतन सैलरी। यहाँ कैडर के अनुसार अलग अलग सैलरी पैकेज मिलता है। सेक्रेटरी और कैबिनेट सेक्रेटरी का तीन लाख बारह हजार से तीन लाख साठ हजार बेसिक पे है। इसके अलावा आवास, ट्रांसपोर्ट, ड्राइवर, मेडिकल आदि सुविधाएं की है। आई ए एस चयनित अभ्यर्थी दो साल के लिए प्रोबेशन पीरियड पर होते हैं। इसमें ज्यादातर समय ट्रेनिंग का होता है। इसके बाद उन्हें राज्य सचिवालयों में field officer, district magistrate, D M कार्यालय में बतौर अधिकारी तैनात किया जाता है। इसके बाद समय समय पर उन्हें प्रमोशन मिलते हैं। संवर्ग कार्ड। आई ए एस परीक्षा पास करने के बाद रैंकिंग के आधार पर निम्न कैडर में सेवा का मौका मिलता है। एक, भारतीय प्रशासनिक सेवा आई ए एस, दो, भारतीय पुलिस सेवा I P S, तीन, भारतीय फॉरेस्ट सर्विस फोर्स, चार, भारतीय विदेश सेवा I F S, पाँच, भारतीय राजस्व सेवा I R S, छह भारतीय पोस्ट टेलीकम्युनिकेशन अकाउंट एंड वित्त सेवा, सात भारतीय रेलवे ट्रैफिक सेवा, आठ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, नौ भारतीय रक्षा संपदा सेवा, दस रक्षा सचिवालय सेवा, ग्यारह भारतीय सूचना सेवा, बारह केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, तेरह भारतीय रेलवे कार्मिक सेवा, चौदह भारतीय ऑडिट एंड अकाउंट्स सर्विस, पंद्रह भारतीय रेलवे लेखा सेवा, सोलह भारतीय रक्षा लेखा सेवा आदि। सिविल सेवा परीक्षा सिविल सर्विस एग्जामिनेशन तैयारी में न हो कोई चूक। एक सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी को लेकर हर किसी की अपनी अपनी रणनीति होती है। कोई सेल्फ स्टडी में विश्वास करता है तो कोई कोचिंग में। तरीका जो भी अपनाए, मगर यह सत्य है कि धैर्य के साथ लगातार सुव्यवस्थित तरीके से इस परीक्षा की तैयारी की जाए तो सफलता अवश्य मिलती है। दो इंटरनेट, अखबार और मैगजीन से मित्रता करें। पढ़ाई के साथ साथ समसामयिक घटनाओं पर नजर रखें। सामाजिक अध्ययन के लिए N C E R T की नौवीं से बारहवीं तक की पुस्तक जरूर पढ़ें। तीन जानकारों के अनुसार जागरूक अध्ययन, प्रैक्टिस व अनुशासन इस परीक्षा में सफलता का मूल मंत्र है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करें सबसे पहले अपडेट पाने के लिए।